एक्ट्रेस आईशा टाकिया एक समय सुपहिट फिल्मों में नजर आई थी सल्मान खान के साथ फिल्म वांटेड से उन्हें अटेंशन मिली इससे पहले उन्होंने दिल मांगे मोर, टार्जिन द वंडर कार, डोर, पाथशाला समय कई फिल्मों में काम किया था, लेकिन शादी के बाद आईशा फिल्म इंडिस्ट्री से गायब हो गई कुछ साल पहले वो प्लास्टिक सर्जरी को लेकर चर्चा में थी अब एक बार उन्होंने प्लास्टिक सर्जरी करवाई है और इसी के चलते ट्रोल हो रही है आईशा टाक्या की प्लास्टिक सर्जरी गलत हो गई सोशल मीडिया पर आलोचना का सामना करना पड़ रहा है सर्जरी की वजह से उनके चहरे में काफी बदलाव आ गया है उनकी आँखें, होंट, सब कुछ अलग ही दिखता है उनकी सूजे हुए चहरे को देखकर फैंस दुखी है कल आईशा ने साड़ी में अपनी फोटो शेयर की थी इसमें उनका चहरा बेहत अजीब लग रहा था इसके बाद वो ट्रोल हो गई और आखिरकार तंग आकर उन्होंने अपना इंस्टाग्राम अकाउंट ही डिलीट दिया गया है आईशा आखरी बार 2011 में फिल्म मौट में नजर आई थी उन्होंने 2009 में फरहान आजमी से शादी की फरहान आजमी अबू आजमी के बेटे है आईशा का एक बेटा भी है कुछ महीने पहले उन्हें बेटा के साथ एपोर्ट पर देखा गया था